CSMI.
पिछले वीडियो में आपने देखा कैसे विजय CSMI में फील्ड एग्जीक्यूटिव का पोस्ट में अपॉइंट होता है। अब इस वीडियो में आप देखेंगे कैसे विजय ग्रुप लीडर बनकर दूसरे फील्ड एग्जीक्यूटिव्स को ट्रेन करने लगता है। दोस्तों, आपको ये जानकर खुशी होगी कि विजय फील्ड एग्जीक्यूटिव का पोस्ट में बहुत अच्छा काम करने लगा। उसने फील्ड में ग्रुप लीडर के बातों को आजमाया, जैसे आई टू आई कॉन्टैक्ट, सीमित समय में सेल करना, कस्टमर डिटेल्स लेना, रीसेल करना इत्यादि। देखते ही देखते विजय आसानी से अपना गोल्स पूरा करने लगा और उसे पता ही नहीं चला कब डेढ़ महीने गुजर गए। एक दिन की बात है, फील्ड वर्क के बाद हर रोज की तरह विजय अपने दूसरे फील्ड एग्जीक्यूटिव्स के साथ ब्रांच मैनेजर से मिलने गया। अंदर जाते ही उसने मैनेजर से हाथ शेक किया और बोला,
Excuse me sir. Good evening sir.
Good evening, how are you? मस्त?
Yes sir.
आपने ड्यूटी किया?
Yes sir.
गोल अचीव कर पाए?
Yes sir.
टाइम मैनेजमेंट किया?
Yes sir.
कॉन्फिडेंस शो किया?
Yes sir.
Any problem?
No sir.
कल के लिए प्रिपेयर्ड हो?
Yes sir.
इतना कहकर विजय दूसरे फील्ड एग्जीक्यूटिव्स की तरह लाइन में खड़ा रहकर ब्रांच मैनेजर का बात सुनने लगा। मैनेजर बोले,
आशा करता हूं कि आप लोग सब ठीक हैं।
Yes sir.
गाइस, जो दिन बीत गया है उसके बारे में टेंशन लेने से आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। बीता हुआ दिन आप लोगों को कभी वापस नहीं मिलेगा, इसलिए उस दिन के बारे में आप टेंशन ना लें, बल्कि आने वाले कल के लिए अपने आप को और अच्छी तरह से प्रिपेयर करें।
Yes sir.
बड़ी बात यह है कि आप लोगों ने टाइम मैनेजमेंट करते हुए अच्छी प्रोडक्ट पिच करने की कोशिश की, अपना एटीट्यूड पॉजिटिव रखा और कॉन्फिडेंस शो करते हुए गोल्स अचीव करने की कोशिश की। ऐसे ही आगे बढ़ते जाए। एक अच्छा फील्ड एग्जीक्यूटिव सर्दी, गर्मी या बरसात के मौसम को नज़रअंदाज करते हुए अपने गोल की ओर बढ़ता चला जाता है। बस अपने आप पर कॉन्फिडेंस रखिए और कल के लिए खुद को प्रिपेयर कीजिए। वैसे आप लोगों को मैं बता दूं कि कल आप लोगों के साथ मैं एक खुशखबरी शेयर करने वाला हूं, तो कल सुबह फिर मिलते हैं। Good night guys.
Good night sir.
दूसरी सुबह मॉर्निंग एक्टिविटीज के बाद मैनेजर ने ग्रुप से
Good morning guys.
Good morning sir.
How are you feeling? मस्त?
Yes sir.
फील्ड में जाने के लिए तैयार हैं?
Yes sir.
Confident?
Yes sir.
Good team, आज एक नया दिन है, एक नई शुरुआत। आप याद रखें कि हमारे लिए सबसे कीमती चीज़ है टाइम। हमारे लिए हर एक लम्हा बहुत महत्वपूर्ण है, उसे ऐसे ही ना गवाए। हर एक मिनट, हर एक सेकंड में आप एक प्रोडक्ट सेल करने की ठान ले, क्योंकि जितने कम समय में आप सक्सेसफुली कस्टमर कन्विंस करेंगे, उतना ज़्यादा आपका गोल्स अचीव होगा और आप जितना सक्सेसफुल हुए उतना जल्दी आपका प्रमोशन भी होगा।
ऐसे ही आज मैं आप लोगों के सामने में दो लोगों के बारे में बोलना चाहूँगा, जिन्होंने इस कंपनी के 30 परसेंट लक्ष्य अचीव कर लिए हैं। इस कारण वो प्रमोशन के हकदार हो गए हैं। तो guys please put your hands together for Jatil Sharma. Jatil ने 60 डेज़ में 10 हाई रोल, 1 आरटीबी, 4 इम्पैक्ट और दो एक्सेलेंट गोल हासिल किया है। वेरी गुड। आज से आप ग्रुप लीडर के पोस्ट में अपॉइंट किए जाते हैं। जतिल शर्मा, आप आगे आए और अपना एक्सपीरियंस सबके साथ शेयर करें।
गुड मॉर्निंग गाइस। पहले मैं ब्रांच मैनेजर सर को thank you कहना चाहूँगा मेरे इस प्रमोशन के लिए। दोस्तों, मार्केट में मुझे हर तरह के लोग मिले, मोस्टली नेगेटिव, लेकिन मैंने उनको कन्विंस किया, डिस्काउंट दिया ताकि मेरे प्रोडक्ट सेल हो जाए। उसी मेहनत के कारण आज मुझे सफलता मिला है। इसलिए आप भी मेहनत कीजिए, डिस्काउंट दीजिए और जल्द से जल्द प्रोडक्ट पिच कीजिए ताकि आपको प्रमोशन मिल जाए। Thank you.
गाइस, अब मैं दूसरा नाम अनाउंस करने जा रहा हूं और वो है विजय कुमार। मुझे बताते हुए खुशी हो रही है कि विजय इस ब्रांच के अब तक के बेस्ट फ़ील्ड एग्जीक्यूटिव साबित हुए हैं। विजय ने 45 डेज़ में ही 15 high roll, 5 RTB, 5 KTB, 5 impact और 5 बीटीबी अचीव किया है। Well done. अब आप आगे आए और अपना एक्सपीरियंस शेयर करें।
Good morning guys. Jatil sir की तरह आज मैं भी बीएम सर को thank you कहना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे प्रमोशन के काबिल समझा। दोस्तों, जब मैं फ़ील्ड में जाता हूँ, अपने कस्टमर्स को जानने की कोशिश करता हूँ कि उनके वीकनेस क्या है या कुछ बीमारी तो नहीं है। ये जान लेने के बाद मैं ये ट्राई करता हूँ कि हमारे कौन से प्रोडक्ट्स दिखाने से उनको फ़ायदा होगा। फिर उन प्रोडक्ट्स के गुणों को बताता हूँ ताकि वो हमारे प्रोडक्ट्स लेने के लिए तैयार हो जाए। इस तरह मैंने कई जगह पर सक्सेसफुली कस्टमर्स को प्रोडक्ट सेल किए हैं। दो एक जगह पर नेगेटिव रेस्पॉन्स मिला है, लेकिन वहाँ पर भी मैंने अपना फ़ोन नंबर दे रखा है ताकि फ्यूचर में वो लोग मुझे कॉल कर सकें। बस पॉजिटिव एटीट्यूड लेकर रोज़ निकल पड़ता हूँ। अगर आप चाहते हो तो आप लोग भी मेरे टेक्निक इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा। Thank you guys, have a good day.
आप दोनों को मेरी तरफ़ से फिर कॉन्ग्रेचुलेशंस। आप एक अच्छा ग्रुप लीडर बनकर अपना गोल्स पूरा करने के साथ नए जॉइनीज को अच्छा फ़ील्ड एग्जीक्यूटिव बनने के लिए ट्रेन कीजिए। बाकी लोगों को मैं अब और रोकना नहीं चाहूँगा। आप लोग अपने अपने फ़ील्ड वर्क पर निकल पड़े। Best of luck guys.
Yes sir.
मीटिंग खत्म होते ही मैनेजर ने विजय को अपनी कैबिन में बुलाया।
Excuse me sir, good morning sir.
Good morning Vijay, how are you?
Fine sir.
जैसा मैंने कल बताया था, आज से आप ग्रुप लीडर हो जाने के कारण सेल्स पिच के साथ साथ नए जॉइनीज को ऑब्जर्वेशन और रीट्रेन करने के लिए अपने साथ ले जाएंगे। इस दौरान आपको इन बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। CSMI में एक ग्रुप लीडर को विकास प्रयासों का मुख्य आधार स्तंभ माना जाता है, इसीलिए आप महत्वपूर्ण रूप से ट्रेनिंग देने की कोशिश करें। आपका लक्ष्य ज़्यादा से ज़्यादा गोल अचीव करना होगा। इसके साथ सेल्स के दौरान टोटल प्रोफेशनलिज्म दिखाए। ट्रेनीज के सामने में हमेशा एक पॉजिटिव एटीट्यूड पेश करें। याद रहे, ट्रेनीज के साथ ये आपका पहला मुलाकात है। उनका आपके ऊपर अच्छा इंप्रेशन होना ज़रूरी है, इसलिए आप पूरे जोश में रहे, उनकी ओर देखकर हंसे, आई कांटेक्ट रखे और एक पुख्ता हैंडशेक के साथ फील्ड वर्क में उन्हें ले जाए। इंट्रोडक्शन के बाद आप उनको अपना बैग दिखाएं, जिसमें आपने कंपनी के प्रोडक्ट्स, डायरी और बिल बुक पहले से ही भर ली है। इसके बाद फील्ड वर्क पर तुरंत निकल पड़े। टेरिटोरी पहुंचने से पहले नए जॉइनीज को जानने की कोशिश करें, उनके family background, home town, schooling, hobbies, aim इत्यादि। उनके पसंद नापसंद, बात करने के तरीके, बिहेवियर लगातार एनालाइज करें और जहां संभव हो अच्छी सलाह देते जाए। इस दौरान बिजनेस के बारे में कुछ भी ना बताएं। टेरिटोरी पहुंचने से ठीक पहले ट्रेनीज को स्ट्रिक्टली समझा दे कि आज उनका ऑब्जर्वेशन डे है और वो लोग सिर्फ आपको ऑब्जर्व करने ही आए हैं। कस्टमर मुलाकात के दौरान कंपनी के बताए गए पांच स्टेप्स जैसे आई टू आई कॉन्टैक्ट, सीमित बात करना, रीसेलिंग करना, अपने न्यू जॉइनीज को अच्छी तरह से समझा दे। इन पांच स्टेप्स के बारे में आप उनको हर दस पिच के बाद में याद दिलाते रहे। सेल होते ही जॉइनीज को अपना एक्साइटमेंट जरूर दिखाए। लॉ ऑफ एवरेज के बारे में भी सेल्स के दौरान ही बता दे। जॉइनीज के सामने हमेशा पॉजिटिव रहे। अगर आपको लगे कि आपके मुताबिक सेल्स नहीं हो रहा तो टेंशन ना ले। और हाँ, अपने जॉइनीज के साथ मस्ती जरूर करें। सेल्स के बाद उनके कमेंट्स जानने की कोशिश करें और कोई डाउट्स हो तो उन्हें वही क्लियर कर दे। ओवरऑल बिजनेस की उनको कितनी समझ आ रही है बीच बीच में भी देखते रहें। बस इतना ही विजय। आशा करता हूं कि आप ग्रुप लीडर बनकर कंपनी का नाम और ऊंचा करेंगे। अभी नए ट्रेनी से आपको मिलाता हूं।
इतना कहकर मैनेजर ने बेल बजाकर पूजा और डेविड को अंदर भेजने के लिए कहा। कुछ देर बाद डेविड और पूजा अंदर आए। विजय खुशी खुशी उनसे मिले और उन्हें अपना बैग में भरा सेल्स किट दिखाया। फिर तीनों फील्ड वर्क में निकल पड़े। चलते चलते विजय ने ट्रेनीज को जानने की कोशिश की। उसने बातचीत शुरू की।
आप दोनों मुझे यहाँ के रहने वाले नहीं लगते। डेविड, कहाँ से आए हो आप?
सर, आप कमलपुर जानते हैं?
कमलपुर?
वो तो मेरे घर से डेढ़ दो घंटे की दूरी पर है।
बस सर, वहीं से छः किलोमीटर बाद एक छोटा सा गांव बानिकपारा से आया हूँ।
तब तो स्कूलिंग भी बानिकपाड़ा हाई स्कूल से किया होगा।
यस सर, फिर कमलपुर कॉलेज से बारहवीं और ग्रेजुएशन कंप्लीट किया। अब बस यहाँ नौकरी पक्की हो जाए तो मम्मी पापा खुश हो जाएंगे।
क्या करते हैं आपके पापा?
वो एक टीचर है सर।
तो आपने पढ़ाई क्यों नहीं किया?
अरे नहीं सर, अब तो मैं खुद कमाना चाहता हूँ।
बहुत खूब डेविड। और तुम बोलो पूजा, तुम कहाँ से आई हो?
इस तरह बातें करते करते तीनों अपनी टेरिटोरी की तरफ जाने लगे। कुछ देर बाद विजय बोला,
हम अपने टेरिटरी पहुंच गए हैं। ये एरिया बड़ा है। रेसिडेंशियल एरिया होने के साथ साथ यहाँ पर आपको छोटे मोटे दुकान भी मिल जाएंगे, इसलिए यहाँ पर सेल्स होने के चांसेस बहुत हाई हैं। पर दोस्तों, ये याद रखना कि आज सिर्फ मुझे पिच करते हुए देखेंगे और जहाँ मैं बोलूँ वहाँ मेरी मदद करेंगे, ठीक है ना?
Yes sir.
Yes sir.
तीनों आगे बढ़ने लगे कि तभी विजय को अपना नाम सुनाई दिया। साइड से कोई उसे बुला रहा था।
विजय, इस तरफ विजय, मैं हूँ यार।
अरे जतिल सर, आप
हाँ मैं इतनी देर से बुला रहा हूँ, तुम सुनते ही नहीं।
बातों बातों में मुझे आपका आवाज़ सुनाई नहीं दिया, पर आप यहाँ कैसे?
अरे क्या बताऊँ, आज मेरे इलाके में रास्तों की मरम्मत चल रही है, वहाँ जाकर पिच करने में बड़ी परेशानी होगी, इसलिए सोचा आज मैं यही काम चला लेता हूँ। तुम्हें प्रॉब्लम तो नहीं होगा ना?
अरे नहीं, दो लोग एक जगह पर आराम से पिच कर सकते हैं, कंपनी और पॉपुलर हो जाएगी, है ना सर?
हाँ हाँ ठीक है फिर। अब क्योंकि एक ही जगह हम काम करने वाले हैं तो हमें उस तरफ चलना चाहिए। यहाँ जाकर कोई फ़ायदा नहीं, मैं ऑलरेडी जा चुका हूँ, कुछ खास रेस्पॉन्स नहीं मिला, दूसरी तरफ जाना ही ठीक होगा।
पर सर, मेरा एक क्लाइंट इसी रास्ते में रहता है, मैं एक बार उनसे मिल लूँगा।
तुम्हारी मर्जी, वैसे नहीं जाने में ही समझदारी होगी। टाइम मैनेजमेंट दोस्त, टाइम मैनेजमेंट, ये जॉइनीज़ के लिए बहुत ज़रूरी है।
सो तो है, पर रोज़ इस तरफ आना नहीं होता ना। अब आ ही गया हूँ तो मिल लेता हूँ। आप चलो, हम जल्द ही आपकी तरफ चलेंगे।
जतिल के जाते ही डेविड ने विजय से कहा,
सर, इतने धूप में क्या हमारा जाना ठीक रहेगा? जतिल सर ने भी कहा है कि इस तरफ रेस्पॉन्स ठीक नहीं है।
अरे इस तरफ उस तरफ कुछ नहीं होता है, हमें अपना कस्टमर कभी भी मिल सकता है, चाहे वो घर हो, शॉपिंग एरिया या फिर ट्रेन स्टेशन हो। प्रॉपर आई कांटेक्ट करके अगर हम कस्टमर को कम से कम टाइम पर प्रोडक्ट शो करें तो सेल ज़रूर होगा।
पर जतिल सर ने तो कहा था कि इस तरफ सेल पॉसिबल नहीं है। शायद यहाँ के लोगों को हमारे प्रोडक्ट्स पसंद नहीं आए। प्रोडक्ट क्वालिटी को लेकर भी मन में शंका हो सकती है सर।
प्रोडक्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है पूजा। हाँ, हो सकता है कि एक दो जगह पर कस्टमर प्रोडक्ट लेने से इनकार कर दे, पर यह हर जगह नहीं होता। दस में से एक कस्टमर आपसे प्रोडक्ट ज़रूर खरीदेंगे।
प्रॉब्लम अगर है तो हमारी पिचिंग करने के स्टाइल पर हो सकता है, जिसने कस्टमर को आकर्षित नहीं किया। इसलिए प्रोडक्ट्स को अच्छे से जान लो, कस्टमर को फ़ायदा बताओ, आप उन्हें डिस्काउंट दो और प्रोडक्ट ना लेने पर कस्टमर क्या यूज़ करेंगे वो आप उन्हें अच्छे से समझा दो। हम कस्टमर के घर पहुंच गए हैं। चलो अभी अपना लक ट्राई करता हूँ। आप दोनों देखो मैं कैसे कस्टमर को हैंडल करता हूँ। नमस्ते मैडम, आपने पहचाना मुझे? मैं CSMI से आया हूँ। पिछले महीने आपने मुझसे एक त्रिफला का बॉटल लिया था। मैं यहाँ से गुजर रहा था, सोचा आपसे पूछ लूँ आपको त्रिफला यूज़ करके कैसा लग रहा है।
ओ तुम हो, आओ आओ अंदर आओ। तुम्हारा वो त्रिफला जूस तो मैं सुबह शाम रोज़ दो बार लेती हूँ। मुझे इससे गैस और एसिडिटी की प्रॉब्लम से बहुत रिलीफ मिल रही है और मेरे बाल झड़ना भी कम हो गया है।
सुनकर बहुत अच्छा लगा मैडम।
अगले हफ्ते दूसरा बॉटल लेकर आ जाना बेटा।
जी ज़रूर, तो मैं चलूँगा। अंकल जी कैसे हैं?
अंकल, तुम्हारे अंकल ठीक नहीं हैं। उनको हड्डियों की दर्द का प्रॉब्लम हो गया है। दवा ले रहे हैं पर जितना ठीक होना चाहिए उतना हुए नहीं। बहुत वीक हो गए हैं वो।
मैडम, मेरे पास कुछ बहुत अच्छे Ayurvedic Products हैं। आयुर्वेदिक है इसलिए कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं है। ये देखिए, ये भीम शक्ति प्राश रोज़ ब्रेकफास्ट से पहले या ब्रेकफास्ट के दौरान एक चम्मच भर अंकल को दिया कीजिए। ये इम्यूनिटी बढ़ाता है, सांस लेने की प्रक्रिया सुधारता है और हार्ट और ब्रेन फंक्शन में भी सुधार लाता है। इसके साथ आप नोनी जूस भी दिया कीजिए। नोनी जूस पेन रिलीफ करता है, एंटीऑक्सीडेंट है और हजम शक्ति भी बढ़ाता है और इम्यूनिटी भी बढ़ा देता है। बढ़ते उम्र के लिए नोनी जूस बहुत लाभदायक है। उसे सुबह खाली पेट सेवन करे और रात के डिनर के 45 मिनट बाद दोबारा ले, यानी दिन में दो बार, सुबह और शाम रोज दे।
पर ये तो बहुत महंगा होगा।
भीम शक्ति का एमआरपी है 495 रुपीज़ और नोनी जूस का 595 रुपीज़। तो दोनों का कुल मिला के टोटल होता है रुपीज़ 1090। पर क्योंकि आप मेरे रेगुलर कस्टमर हो, आप मुझे सिर्फ रुपीज़ 800 दीजिए। फिर देखिए अंकल ठीक होते हैं या नहीं।
ठीक है, दे दो एक एक बॉटल, इसे भी ट्राई करवा के देखते हैं।
ये लीजिए मैडम आपका सामान और बिल। मैं आशा करता हूँ कि त्रिफला की तरह आप भीम शक्ति और नोनी जूस को भी पसंद करेंगे।
फिर तीनों वहां से चले आए।
वाह सर, आप तो त्रिफला बेचने आए थे, पर एक नहीं बल्कि दो नए प्रोडक्ट सेल करके आए।
हाँ, सेल तो हो गया और आप लोगों ने देखा मैं आज वहाँ त्रिफला सेल तो नहीं कर पाया, पर बातों बातों में त्रिफला का ऑर्डर कंफर्म कर लिया।
और दूसरे प्रोडक्ट्स भी सेल कर दिए। आप दोनों ये याद रखना कि कस्टमर के साथ एक सेल्समैन की तरह नहीं, बल्कि एक फ्रेंडली विजिटर की तरह बात करना चाहिए और उन्हें एक से ज़्यादा प्रोडक्ट दिखाने से घबराना नहीं चाहिए।
Yes sir.
Yes sir.
आगे चलते हैं, हमें एक बड़ा मार्केट मिलेगा।
पर सर, शायद आप भूल गए कि जटिल सर ने कहा था इस तरफ़ जाकर कुछ फ़ायदा नहीं है।
इस रूट में ही हमारे सर ने ऑलरेडी सेल कर दिया है डेविड।
हाँ, पूरा रूट कवर कर लेने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना डेविड? तुम भूल जाओ कि हम जटिल सर से मिले थे। सिर्फ गोल अचीव करने के बारे में सोचो।
जी सर, चलिए सर।
चलते चलते विजय बारह और कस्टमर से मिले, जिनमें से सात ने विजय से कुछ ना कुछ खरीदा। इनफैक्ट उन सात कस्टमर्स को विजय ने दस प्रोडक्ट सेल कर दिया। ये देखकर पूजा बोली,
सच में सर, हमें दूसरों की बात ना मानकर अपने टारगेट को अचीव करने के बारे में ही सोचना चाहिए। जिस एरिया पर जटिल सर पहले आ चुके थे और कुछ रिस्पॉन्स नहीं मिला, वहीं पर आपने आठ लोगों को प्रोडक्ट सेल कर दिखाया। अगर आपने जटिल सर के बात सुनी होती तो ना हम इन कस्टमर्स से कभी मिलते और ना हम उन्हें सेल कर पाते।
ठीक कहा पूजा, इसीलिए हमेशा पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ अपने काम पर निकलो तो ज़रूर सक्सेसफुल होंगे। अब चलो यहाँ से निकलकर कुछ खा लेते हैं। मेरा आज सेल अच्छा हुआ है, इसलिए ट्रीट मेरी तरफ से।
अच्छा सेल? वो कैसे सर?
होटल चलो, समझाता हूँ।
होटल में बैठकर विजय ने पूजा और डेविड को समझाया कैसे हर प्रोडक्ट के पूरे पैसे उसे कंपनी में जमा नहीं करना पड़ता है। इसके ऊपर कंपनी अलग से विजय के नाम पर हर प्रोडक्ट के अगेंस्ट एक्स्ट्रा पैसा जमा करती है, जो मंथ एंड में उसे अलग से मिलता है।
और ऐसे ही गोल अचीव करने के कारण मेरे मंथ एंड की सैलरी बहुत हाई हो जाता है।
यह सुनकर पूजा और डेविड हैरान रह गए। डेविड बोला,
सर, हम कब से सेल कर पाएँगे?
जल्द ही डेविड, बस थोड़ा और देख समझ लो। खाना ख़त्म हो गया हो तो हमें यहाँ से निकलना चाहिए। चलो दूसरी ओर चलते हैं।
Yes sir.
Yes sir.
और वो तीनों कई और घरों में सेल्स पिच करने लगे। उस दिन विजय ने कुल मिलाकर 18 प्रोडक्ट सेल कर दिखाया और इस तरह ग्रुप लीडर के तौर पे उनका पहला दिन सफल रहा। दूसरा दिन डेविड और पूजा का रीट्रेनिंग डे था। वो तीनों एक कॉलोनी में पहुँचे। पहले दो घरों में उन लोगों को निगेटिव रेस्पॉन्स मिला तो डेविड बोला,
सर, शायद आज दिन अच्छा नहीं जाएगा। दो जगहों पर कुछ भी सेल नहीं हुआ। फिर आप उनके फ़ोन नंबर अपने डायरी पर क्यों नोट करके लाए?
हो सकता है आज उन लोगों ने मुझसे प्रोडक्ट नहीं खरीदा, पर क्या पता एक दो महीने बाद वो हमारे प्रोडक्ट में इंटरेस्ट ले ले। अगले महीने मैं ऑफिस से उन्हें फिर कॉल करूँगा, क्या पता कुछ ले ही ले। इसलिए जब भी कस्टमर विजिट करो उनका फ़ोन नंबर डायरी में हमेशा नोट करना, चाहे वो प्रोडक्ट ले या ना ले।
और रही आज की बात, अब तक तो सिर्फ दो ही घर विजिट किया है। हमारे पास तो पूरा दिन पड़ा है, कहीं ना कहीं कोई तो कुछ ज़रूर लेगा। ये घर ट्राई कर लेते हैं।
Yes sir.
Yes sir.
तीसरे घर में एक लेडीज़ किटी पार्टी चल रही थी, इसलिए एक ही घर में पांच प्रोडक्ट तुरंत बिक गए। तीनों बहुत खुश थे। अगले दो घरों में भी अच्छा रेस्पॉन्स मिला। विजय ने तीन और प्रोडक्ट सेल कर दिए। जब अगले घर में बेल बजाया तो एक छोटा लड़का बाहर आया। उनको देखते ही उस छोटे लड़के ने चिल्लाया।
नानी नानी, अंकल जैसे और भी लोग आए हैं।
विजय, डेविड और पूजा हैरान थे। बच्चे की नानी बाहर निकली और बोली,
तो आप लोग भी CSMI से आए हैं।
माफ़ कीजिए मैडम, आप शायद मेरे कलीग जतिल शर्मा से मिल चुके हैं।
मिल चुका नहीं, वो यही है। अंदर खाना खाकर थोड़ा लेट गया है। मेरे दूर के रिश्तेदार का बेटा है वो, बीच बीच में आता रहता है।
तब तो आज जतिल सर ने आपको हमारे प्रोडक्ट्स दिखा ही दिए होंगे।
अरे नहीं, वो जब आया तब दोपहर हो चुका था। मैं उसे सीधा खाना खिलाने ले गई।
तो मैडम हम चलेंगे, दूसरी जगह भी जाना है।
तुम भी वही त्रिफला नॉनी जूस लेकर आए होंगे। अगर मेरे पोटे चिंटू के लिए कुछ है तो दिखाओ।
मैडम एक प्रोटोकिट पाउडर है बढ़ते बच्चों के लिए, आप दूध में मिलाकर उसे दे सकते हैं।
दिखाना मुझे, दूध के साथ देना है।
जी।
जतिल ने तो इसके बारे में मुझे कुछ नहीं बताया, शायद उसके पास ये नहीं है। एक काम करते हैं, एक बॉटल ट्राई करती हूँ। प्राइस कितना होगा इसका?
वैसे तो थ्री हंड्रेड नाइन्टी फाइव रुपीज़ है, पर क्योंकि आप जतिल के रिश्तेदार हो तो आपको थ्री हंड्रेड रुपीज़ में दे सकूँगा।
ठहरो, अभी पैसा लाती हूँ।
नानी पैसा दे ही रही थी कि अंदर से जतिल का आवाज़ आया।
फुआ, कहाँ हो? जल्दी से एक कप चाय दे दो, मुझे ऑफिस के लिए निकलना पड़ेगा, बहुत काम है मेरा।
अरे जतिल, तू उठ गया बेटा? तेरे दोस्त आए हैं। देख, इनके पास तो चिंटू के लिए भी कुछ है। मैंने ये प्रोटोकिड लिया है, अच्छा है ना?
जतिल विजय और उसकी टीम को देखकर हैरान हो गया और बोला,
तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो?
पिच करने आया था, फिर पता चला आप अंदर रेस्ट कर रहे हो। हम लोग निकलने ही वाले थे कि नानी ने चिंटू के लिए कुछ दिखाने को बोला।
हाँ, देख जतिल, इस बार मैंने विजय से प्रोटोकिड लिया है। अगली बार तू लेकर आना।
अरे ये तो मेरे पास भी था, पर मैंने सोचा ही नहीं कि तुम चिंटू के लिए कुछ लोगी फुआ। अब ले ही लिया है तो ठीक है।
तो हम निकलते हैं मैडम, कुछ भी ज़रूरत हो तो आप जतिल सर या मुझे बोल सकते हैं। मेरा नंबर नोट कर लीजिए।
ठीक है बेटा।
वहाँ से निकलकर आते ही डेविड बोला,
ये क्या सर, हम यहाँ धूप में जगह जगह पीच कर रहे हैं और वहाँ जटिल सर आराम से खा पी के रेस्ट कर रहे थे।
एक CSMI एग्जीक्यूटिव को सर्दी, गर्मी, बारिश या धूप कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। हमें सिर्फ अपना गोल अचीव करना है। जितना ज़्यादा गोल्स उतना ज़्यादा हमारा अपना फ़ायदा। दो तीन घर और ट्राई करते हैं, फिर ऑफिस चले जाएंगे।
और वो तीनों और कस्टमर से मिलने लगे। यूँ दो घंटे बीत गए, फिर विजय बोले,
चलो ऑफिस चलते हैं, आज के लिए इतना ही काफ़ी होगा।
Yes sir.
Yes sir.
बीच रास्ते में उन्हें जटिल मिले। उन्होंने देखा कि जटिल कस्टमर्स को सेल नहीं कर पाया। तब जटिल ने विजय को देखकर कहा,
अरे भाई, आज तो मेरा दिन ही खराब है। पूरे दिन सिर्फ दो ही सेल हुए हैं। मुझे लगता है हमारे प्रोडक्ट्स में ही कुछ खराबी है।
अरे ऐसा कुछ नहीं है, शायद आपको अपना पिचिंग टेक्निक बदलना पड़ेगा।
कल देखता हूँ। आज तो मैं थक गया हूँ। तुम लोग निकलो, मुझे एक और ट्राई करना है। ऑफिस में मिलेंगे। बाय।
कहकर जटिल चला गया। उसके जाते ही डेविड बोला,
शुक्र है हमें जटिल सर जैसे ग्रुप लीडर नहीं मिले। मैं कुछ भी सीख नहीं पाता। थैंक्स विजय सर, आपके साथ रहकर हमने आज फील्ड में बहुत कुछ सीखा है।
अरे ये तो मेरा फ़र्ज़ है। अब ऑफिस चलो और वहाँ जाकर अच्छे से थ्योरी क्लास करो। मुझे खुशी है कि मैं तुम लोगों को कुछ सिखा पाया।
इस तरह विजय ने एक काबिल ग्रुप लीडर का रोल निभाते हुए अपने नई जॉइनीज को फील्ड में कैसे अपना टारगेट अचीव करना चाहिए वो सिखाया।